नमस्कार दोस्तों देखे मित्रों अभी कुछ विद्यारतियों के दुआरा पिसले दो-तीन दिनों से ये लगातार कमेंट आ रहे हैं कि सर इस तरह की जो न्यूज आप ये देख रहे हैं आपके सामने न्यूज पेपर में आये था ही तो क्या अब फर्स्ट गेट का एक्जा करें आप और केवल अपने स्टेडि पर दिहान लगाएं इस तरह की चीज़ें आती रहती है और ये आगे भी आएगी इसी परकार से हैं देखे सबसे पहली बात तो ये है जो आपके सामने ये न्यूज है क्या ये न्यूज शही है क्या तो देखे ये तो सही है ये आरपे प्यार थी हैं वो ये समझ रहे हैं कि दूसरे एक्जाम नहीं हो सकती या दूसरी वेकेंसी नहीं आ सकती ऐसा नहीं है ये थोड़ा सा समझने का इस चीज में डिफ्रेंस है इसमें देखिए ये लिखा बाता कि आगले जो पांच मैनों में दिसंबर तक मातर तीन परिशां का काऱ की जाएगा उक्टोबर नॉमबर में और यह आपने भरतियों के नाम भी देंखेंगे जैसे यहन का है वाइस प्रिंसिपल और यह गुरूप में इस्टेक्स का है तो अक्टोबर में और यह नॉमबर में एकजाम है skills अब देखेगा तो दोस्तों सबसे पहली बात तो है कि इस news से आपको कोई घबरानी क्याव शक्ता नहीं है इस news का मतलब ये बिलकुल भी नहीं है कि first gate की vacancy नहीं आ सकती ये केवल एक news है जो कि RPC की site पर भी उपलब्द है जैसे जो future में होने वाले exam का calendar होता है उसमें आपको ये तीन exam मिल जाएंगे तो ये तो जो है ये already decide है लेकिन इसका नई vacancy नहीं आएगी उससे कोई लेना देना नहीं है vacancy के लिए सरकार पूरी त्यारी में है RPC को अबरता बेजने के बाद में RPC vacancy जारी करेगी और आप ये चीज देख चुके हैं कि RPC vacancy निकाल चुकी है जैसे दूसरी vacancy है एक बार सब इस्तकीत होने के बाद में RPC भी अपनी vacancy का program शुरू कर चुकी है और जो अधिनस्त बोर्ड है वो भी अपनी vacancy का काम शुरू कर चुका है तो vacancy कभी भी आ सकती है अगस्त मंत में आ सकती है संभावना है या सिप्टमबर के सुरू में आ जाए वेकैंसी कभी भी आ जाएगे और उसके बाद में 9 दिसंबर के अंदर ये संभावना है कि इसका एक्जाम हो और अगर मानेजी उसमें नहीं भी होता है एक दू महीने और उपर हो जाएगा इसे जदा इस चीज में फर्क पढ़ने वाला नहीं है तो आप इस तरह की चीजों से प्रभावित नहीं होए क्योंकि फर्स्ट ग्रेड कोई इतना आसान भी नहीं है आप जानते हैं कि रिट शेकिंड ग्रेड फर्स्ट ग्रेड इनमें सब से जादा जो लेंदी स्लेवर्स होता है, सबसे बड़ा जो स्लेवर्स होता है, वो होता है फर्स्ट गेट का, जिसमें अकेले जिके के पेपर में लगबग 12 सब्जेक्ट होते हैं, और उसके बाद सेकिंड पेपर है जो ऑप्षनल सब का, तो वो तो एक पूरा कंप्लीट माहा बारज हैं, तो इतने बड़े स्लेवर्स के अंदर वेक्ति को एक साल की जो चीह तियारी करने के लिए, तो आप पहरे से जो कर रहे हैं, उसको कंट्टिनो बनाए रखें, और जैसे जैसे ये एक्जाम आगे बढ़ेगा, या इस तरह की कोई भी बिद्यार्थियों में कम्पिटि रद कर दिये गए हैं, उसके बाद में अब एक महिने से उपर का समय हो चुका है, वो एक्जाम रद किये वे, और आप खुद देखें कि इस एक महिने, यानि 30 दिनों से उपर का समय हो चुका है, और इन 30 दिनों में आपकी पढ़ाई, क्या सही तरिके से हुई है, या जैस पिछले एक महीने में जो अभी समय निकला है, RPC के द्वारा प्रेशन उठाने के बाद में, कि एक्जाम इस्तगित कर दिये गए हैं, और जिस तरह से ये एक महीना निकला है, अगला दूसरा भी निकलेगा, तीसरा भी निकलेगा, चोथा भी निकलेगा, और पांचवा भी बजाए, आप अपनी जो त्यारी है, उस पर एक जगा ध्यान लगाएं, क्योंकि एक्जाम का स्लेबस इसका बहुत बड़ा है, और अब वो समय नहीं रहे कि आप कोई भी सब्जेट को, जो यू लगे कि यह हार्ड लग रहा है, तो इसको छोड़ दें, जैसे कई विद्य क्योंकि इतना समय मिला है, कि हर विद्यारती अपने आपको मजबूत करने में लगावा हैं, और कोई लाखों वेकेंसी हैं नहीं, कुछ संख्या में आती है यह, अलग लग सब्जेक्ट की, और उसमें भी फिर सबका अलग विवाजन है, जनरल केंडेट में इतनी सीट और उसमें फिर नमबर लाना, तो मित्रों यह चीज़ें आसानी से मिलने वाली नहीं है, आप जानते हैं कि कितने लोग हैं जो इसका इंतजार करते हैं, कितने विद्यारतियों की बेड जो है रास्तान में हर साल उनकी बेड होती है, कितने विद्यारति बेड करके आते हैं कितने अहमे करते हैं और आप नए विद्यार्थियों को बहुत मोका मिलेगा तो नए विद्यार्थी भी अपनी पूरी त्यारी करेंगे इसके साथ उन सभी को मोका मिलेगा तो इन चीजों को आप समझें और continue जो आपकी बढ़ाई है जो आपका द्यान है इसको बनाए रखें आप जितना ज़्यादा द्यान जो है इससे बढ़काएंगे उसमें आपके लिए लोज की स्तती है और मैं आपको एक बार फिर से ये कह सकता हूँ कि जो लाश्ट के 30 दिन निकले हैं उसको आप फिर से सोचेगा एक बार क्या लाश्ट के 30 दिनों में इस एक महिने से भी जो उपर का समय नेकल चुका है क्या इसमें आपकी पढ़ाई जैसी होनी चीए थी बहतरीन जैसी हम कह सकते हैं कि एकजाम में होनी चीए क्या उस तरह से हुई है नहीं हुई है तो उन चीजों को आप सोचे फिर से और अपनी त्यारी को मजबूती से बनाई रखें तो दोस्तों मेरा जो आज का वीडियो बनाने का उद्देश्य है वो यही है कि आप इस तरह की चीजों में जो अपना ध्यान नी बढ़का है और वेकेंसी कब जारी होगी तो देखे कभी भी जारी हो सकती है सेकंड ग्रेड के जो रिजल्ट है वो आना सुरू हो चुके हैं आरपेसी अपना काम धमा धम कर रही है फटा फट तो RPC भी इस इंतिजार में है कि हमें 1st grade की जितनी सिटे हैं जो इसमें जितनी बढ़ा के और जो भी वो मिले नई vacancy की रूम में अबरतना हम उसको vacancy जारी कर सकें उसके बाद एक बार vacancy जारी होने के बाद में फिर time कैसे निगलेगा आपको पता भी नहीं चलेगा येकिन मान ये time का पता फिर आपको नहीं चलेगा कब 2 मेना 3 मेना निकल जाएंगे 4 मेना निकल जाएंगे 9 अबर दिसंबर में नहीं भी होता है मान लेजिए नहीं भी हुआ तो उसके दो मेने और उप्रमा लेजिए एक्जाम तो होगा ये तो शोर है कि होगा तो सही, कभी हो, होगा तो सही तो उसके लिए फिर अपने आपको इतना डिश्टप क्यों करना है और इस चकर में जो सीरे सब्यरती है उनका माइंड बहुत जादा डिश्टप होता है ये बार-बार जो इस तरह की खबरें होती है कई बर तो मित्रों आपका ये जीवन जो है ये बहुत मैथपून है और ये वेकेंसी भी आप जानते हैं इतने समय से त्यारी कर रहे हैं तो अपने त्यारी को लगातार बनाए रखें और अपने ध्यान को नहीं बटकाएं और जहां तक मुझे जो वीडियो बनाने हैं इसके लिए चाहिए साइंस के हो चाहिए जो भी हैं तो आपके लिए लेके आएंगे बहुत कुछ लेके आएंगे आप अपने त्यारी को बनाए रखें और जो चीजें हैं हमारी वो सब आपको करवाएंगे इसमें तो आज के वीडियो में इतना ही वीडियो को लाइक जरूर करें ज़्यादा-ज़्यादा शेयर करें तो मिलते हैं नेक्ट वीडियो में एक नई विशे के साथ जै हिन जै भारत